हेलो फ्रेंड जैसे कि आपने मेरी पीछे की वीडियो में देखा कि सेल फोर्स क्या है ख्लाउड कॉंपेटिंग क्या है और सेल फोर्स का अकाउंट कैसे बनता है ठीक है सब अब मैं आप सभी को बताऊंगा कि आप्लिकेशन के एप्लिकेशन के लिए मुझे क्या करना उसमें how to create application, application create करने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, पहले मुझे जाना है setup, जैसे ही मैंने setup पे button प्रेस किया, then मुझे जाना है, build, setup के बाद build, build के बाद जाना है create, create पे जैसे टिक किया, app पे टिक कर दिया, ठीक है, then यहां से क्या करना है, मुझे करना है new app, Salesforce में दो तरह के app होते है, एक console app होते है, एक custom app होते है, firstly मैं आपको करवा रहा हूँ, console app, firstly मैं आपको करवा रहा हूँ, custom app, तो आपने कौन सा app application के सच्च किया, custom app, custom app करने के बाद नेक्स्ट कर दिया, ठीक, then आपकी जो भी application है, उसका नाम दे दिया, जैसे कि online shopping, online shopping या कुछ भी लिख लेना, then आपने next कर दिया, then next, then यहां से आएंगे कि available tab कौन से आए, जब भी मैं custom app बनाता हूँ, तो home जो होता है, यह by default होता है, मैं इसे remove नहीं कर सकता, अब जो जो tab आपको दिखाने है, जैसे कि मैंचे dashboard दिखाना है, report दिखाना है, या opportunity दिखाना है, मैंने यहां से add कर दिया, then मैंने यहां से क्या, next, next करने के बाद यह क्या है, मेरी सारी क्या है, Salesforce की profile है, किस-किस profile को यह application दिखे, किस profile को यह application ना दिखे, तो इस मैं से मैंने क्या कर दिया, अपनी application में सुच कर गया, अब मैं सुच किया, किसमें अपनी application में सुच कर गया, यहां से मैंने क्या कि यह setup page पर टिक किया, तो मैं कहा पर गया, home page पर चला गया, किसी को किसी इसी topic से कोई भी doubt हो, कुछ भी related कोई भी कुछ भी issue हो, तो वो मिए इस number पर contact भी कर सकता है, thank you,